सद्गुरु सोशल मीडिया से दूसरा सवाल आरियन सेन ये पूछ रहे हैं कि शारेरिक, मानसिक और आध्यात्मिक कल्यान के लिए पुरुष का सीमन कितना महत्वपूर्ण है? क्या अपने सीमन को बरबात करना हमें आध्यात्मिक रूप से नुकसान पहुचा सकता है? देखिए आप जानते हैं कि आपकी शारेरिक मौजूद्गी का अधार सीमन या वीर है आप चाहे पुरुषों या महिला आपके शरीर को बनाने के लिए जिम्मेदार सामगरियों का 50 प्रतिशत ये है है ना हमारे पास चमडी है हमारे पास चमडी के ऊपर की कोशिकाए है हमा अपने आप में इन सारी कोशिकाओं की कुछ न कुछ शमताएं हैं लेकिन सीमन के शमता का इस्तर जबरदस्त है ये एक पूरा नया जीवन बना सकता है आज आप तोचा की एक उपरी कोशिका को लेकर प्रियोग शालह में बहुत कुछ कर सकते हैं और शायद हम आपका क्लो शमता यहां भी है लेकिन इसका स्तर उन कोशिकाओं के स्तर जैसा नहीं है जिन्हें आप सीमन या वीरे कह रहे हैं तो योग संस्कृति में हम इसे वीरे कहते हैं वीरे को हम वज्र भी कहते हैं जिसका अर्थ है स्थिर्ता या हीरा जो सबसे कठोर चीज है तो मानव शरीर में वीरे को वज्र की तरह समझा जाता है जिसका अर्थ है कि अगर आप इसका उप्योग करना जानते हों तो ये सबसे शक्तिशाली चीजों में से एक है तो इसका उप्योग करने का मतलब ये है कि आप इसका उप्योग बच्चे पैदा करने के लिए कर सकते हैं ये एक तरीका है खेर ये सवाल इसलिए आया क्योंक ये कोई ऐसी बात नहीं है जिस पर नैतिकता के आधार पर कोई राय बनाई जाए सवाल ये है कि कोई किस हद तक मजबूर होकर कुछ कर रहा है लेकिन क्या इस शरीर की किसी भी चीज़ को एक दूसरे स्थर पर काम करने के लिए रुपांतरित किया जा सकता है बिल्कुल केवल सीमन ही नहीं इस शरीर की हर चीज़ को रुपांतरित किया जा सकता है देखिए मान लीजिए अगर मैं आप सभी को सूप बनाने की सामगरी दूँ आप सभी को एक जैसी सामगरी दूँ तो क्या आपको विश्वास है कि आप सभी लोग एक जैसा सूप बनाएंगे नहीं आप 500 प्रकार के सूप बनाएंगे हलाकि सामगरी एक ही है यही हम सब के साथ इस समय हो रहा है हम सभी बुन्यादी रूप से एक ही सामगरी से बनें लेकिन देखे कि हम एक दूसरे से कितने अलग है क्योंकि सूप अलग है तो अगर मैं आपको सूप बनाने की सामगरी दूँ तो आप या तो अच्छा सूप बनाएंगे या बेकार सूप बनाएंगे ये इस बात पर निर्भर करता है कि आप ये काम कितना जानते हैं, है न? तो ठीक ऐसा ही हर चीज के साथ होता है. केवल सीमिन के साथ ही नहीं. अपने मन और शरीर के हर आयाम को आप किसी जबरदस चीज में रुपांत्रित कर सकते हैं. या आप इसे साधारन बना सकते हैं, या आप इसे गंभीर समस्या में बदल सकते हैं, जीवन के हर पहलू को, ऐसा ही जीवन के इस पहलू के साथ भी होता है, यही उर्जा, देखिए, लोग शाब्दिक अर्थ लेते हैं, लेकिन अगर आप किसी विशेश चीज, जैसे तौच के उपर की कोशिका को पैदा करना चाहते हैं, तो शरीर इस पर उर्जा खर्च करेगा, पर अगर आप सीमन की एक कोशिका को पैदा करना चाहते हैं, तो शरीर बहुत अलग स्तर की उर्जा खर्च करेगा, इसे वेग्यानिक रूप से सिद्ध किया जा सकता है, तो जब परविक है कि इसमें एक शमता है लेकिन क्या आप में उसे खोजने की काबलियत है क्या आप वो खोज करना जानते हैं क्या ऐसा करने के लिए आपके पास साधना और मार्क दर्शन है ये एक प्रश्ण चिन है प्रश्ण चिन हाँ